स्वागत है आपका civil servicepur channel में। सो गाइज, एक लंबे समय के बाद हम लोग आज मिल रहे हैं वीडियो के माध्यम से और आज से वीडियो कंटिन्यू जाएगी करंट अफेयर के बेस पे। टॉप फाइव करंट अफेयर का न्यूज़ एनालिसिस, एडिटोरियल और जीएस का भी हम सेगमेंट शुरू करने वाले हैं। तो I hope so कि हम पहले पॉलिटी को ही लेकर चलें कि पॉलिटी हम शुरू करने वाले हैं सीरीज़, और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सारे के सारे कंटेंट होने वाले हैं। और इस चैनल का मोटिव ही है कि जो भी कंटेंट रहेंगे वो सारे के सारे फ्री इनिशिएटिव के हैं, फ्री ही रहेंगे, ठीक है। अगर थोड़ा सा बात करें 2023 का जो UPSC CSE का पेपर हुआ है, तो I hope कि आपको ये चीज़ एहसास हो चुका होगा कि जितने भी मार्केट में धुरंधर अपने आप को घूमते हैं बताने वाले कि प्रीलिम्स ऐसे निकालिए, प्रीलिम्स ऐसे क्वालिफाई करिए, सारे के सारे फुसड्डी साबित हुए हैं। ना किसी का ट्रिक काम आया है, ना किसी का कॉन्सेप्ट काम आया है। अगर कुछ काम आया है तो सिर्फ और सिर्फ एकमात्र यहाँ पर रामबाण एक ही आ, हथियार काम आया है कि आप जो भी पढ़ो, जो भी पढ़ाई करो, उसके बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी रखकर पढ़ो, एथेंटिक जो रिसोर्स हैं उसको ही इस्तेमाल करो। ये जो छपरीबाज टाइप के लोग घूम रहे हैं अपने अपने ज्ञान को लेकर, प्लीज़ वहाँ पर उनके कंटेंट पे आप बहुत ज़्यादा उनको रियल रिलायबल नहीं मानो, ठीक है ना। उसमें हम भी इंक्लूड हो सकते हैं। अगर हमारे कंटेंट में क्वालिटीज़ नहीं है, हमारे कंटेंट में जान नहीं है, तो उन छपरी में हम भी आ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं किसी पर्टिकुलर को फोकस करके बात नहीं कर रहा हूँ, बस ये बताना चाह रहा हूँ कि इस सोशल मीडिया के जो दुनिया चल रही है ना, इनसे थोड़ा दूरी बनाइए और अपने भविष्य को बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे मुद्रा में ध्यान दीजिए कि हमारा भविष्य कहाँ जा रहा है। अगर हम ऐसे ही लापरवाही करते रह गए ना, तो ये एज भी ख़त्म हो जाने वाली है और ये अटेम्प्ट भी ख़त्म हो जाने वाली है। फिर भूले बिसरे समय में अगर ये वीडियो आपने देखा तो होगा कि यार ये वीडियो मुझे पहले क्यों नहीं मिला। तो मैं बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि एथेंटिक रिसोर्स को ही फॉलो करिए, एथेंटिक कॉन्सेप्ट को ही फॉलो करिए। और ये जो UPSC का पेपर है, इसमें किसी भी सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा बल्कि मानकर मत चलिए कि पॉलिटी पढ़ लेंगे तो मेरा निकल जाएगा, मॉडर्न इंडिया पढ़ लेंगे तो निकल जाएगा। इस बार तो सारे के सारे जो भी भविष्यवाणी है सब फेल हो चुका है। और तो और इन्होंने जो ऑप्शन में परिवर्तन किया है, अब इसको लिए भी परिवर्तन, अब देखिए इन अब कहेंगे कि क्या इन परिवर्तनों को कितना फेस करें। देखिए, पढ़ाई का सबसे अच्छा मूल सूत्र होता है कि जो भी पढ़िए विस्तार से पढ़िए, तरीके से पढ़िए और उसको इतना सुसंगठित तरीके से पढ़िए, उसका नोट्स बनाकर कि वहाँ से अगर कंटेंट आता है तो वो कंटेंट हमसे मिस ना हो। बस इतना ही तरीका, इतना ही शॉर्टकट है। बाकी सारी लोगों को बातों को सुनिए, सारे लोगों के पथ पे बनाए बताए हुए पथ पे चलिए, लेकिन करिए बस इतना ही।
तब तो सबकी बातें आप पे लागू हो जाएंगी। अगर किसी का आप अंधभक्त बन रहे हैं, किसी का आज के समय में अगर फॉलोअर बन रहे हैं, तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, इतना जान लो, ठीक है। तो जितना जल्दी हो सके प्लीज़ आप लोग ये वीडियो ज़रूर देख लेना, ज़रूर देख लेना, ठीक है। और जैसा कि हमारा टॉप फाइव करंट अफेयर, एडिटोरियल और जो मैं पॉलिटी का सेगमेंट, कोशिश है कि पॉलिटी का ही सेगमेंट फ्री इनिशिएटिव के साथ शुरू करूं, वो भी ऑथेंटिक रिसोर्स से ही रहेगा। आप उसको खुद से भी पढ़ सकते हैं, आप वीडियो को रिवीजन फॉर्म में भी लेकर चल सकते हैं। तो शुरू होने वाला है। सो कुछ बातें करनी थी तो 2024 में जो लोग भाई लोग बहन लोग तैयारी करने वाले हैं, जो लोग भी एस्पिरेंट हैं, थोड़ा सा उनको हम सिलेबस के बारे में अवेयर करा दें। देखिए, जो प्रारंभिक पेपर होता है, प्रारंभिक पेपर में 400 मार्क्स का आता है, जिसमें कि दो पेपर होता है, एक पेपर फर्स्ट एक पेपर सेकंड करके। जो पेपर फर्स्ट है वो आपका 200 नंबर का आता है, 200 मार्क्स का आता है, जिसमें कि 100 क्वेश्चंस होते हैं। जो पेपर सेकंड है ये भी 200 मार्क्स का होता है, लेकिन इसमें क्वेश्चंस 80 होते हैं, यानी 2.5 का यहाँ पर एक क्वेश्चंस होता है, ठीक है। और जो सी सेट है वो 33% मिनिमम इसमें क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने होते हैं, यानी अगर बात कहें तो 26 से 27, 27 क्वेश्चंस आपको सेफ मोड में लेकर चलता है, ठीक है। 27 क्वेश्चंस आपको करने हैं इन 200 नंबर के क्वेश्चन में, जो टोटल 80 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। अब आप बात करते हैं, ये तो हो गया प्रीलिम्स की बात है, ये हमारा पीटी, ये हमारा पीटी का बात हो गया, जो कि ऑब्जेक्टिव नेचर का पेपर होता है। अब आते हैं मुख्य परीक्षा में, जो कि 1750 नंबर का होता है, ठीक है। इसमें पेपर फर्स्ट जो है वो निबंध 250 नंबर का होता है। जस्ट वेट, जो पेपर सेकंड है, वेट वेट, जो पेपर सेकंड है वो भारतीय विरासत, संस्कृति, विश्व का इतिहास, भूगोल व समाज, ये इतने सब्जेक्ट को मिलाकर हमारा पेपर जो है वह सेकंड बनता है, जो कि 250 नंबर का आता है, ठीक है। अब आते हैं पेपर थर्ड पे, शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इनको मिलाकर पेपर थर्ड का निर्माण होता है, जो कि 250 नंबर का आता है। पेपर फोर्थ पे आ जाते हैं, प्रौद्योगिकी, आर्थिकी विकास, जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा तथा आपदा प्रबंधन, इनको मिलाकर पेपर फोर का निर्माण होता है, जो कि 250 नंबर के आते हैं, ठीक है। पेपर जो फाइव है उसमें नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा, अभिरुचि, इसको हम एथिक्स के नाम से भी, नीति शास्त्र के नाम से भी जानते हैं, इसमें सारे कंक्लूड होते हैं, ये 250 नंबर का होता है, ठीक है। अब आते हैं वैकल्पिक विषय पे, जो कि 500 नंबर का होता है। ये जो 500 नंबर का वैकल्पिक विषय है, वैकल्पिक विषय है, इसमें पेपर ए और पेपर बी यानी सब्जेक्ट एक ही रहता है, उन सब्जेक्टों को दो पार्ट में उनका पेपर होता है, 250 और 250 के रूप में। तो पेपर जो सिक्स है वह 250 नंबर का होता है ऑप्शनल का, पेपर सेवेंथ उसी ऑप्शनल का 250 नंबर का दूसरा पेपर होता है। ये जो पेपर सिक्स और सेवन है, इन दोनों का सब्जेक्ट एक ही होता है। जैसे अगर हम उदाहरण की बात करें तो मान लीजिए कि यहाँ पर सोशियोलॉजी है, ठीक है, तो सोशियोलॉजी का ही 500 नंबर का पेपर होगा दो पार्ट में, एक पेपर सिक्स है, एक पेपर सेवेंथ है, ठीक है। अब आते हैं भारतीय भाषा, जो कि 600 नंबर का पेपर होता है। इसमें जो पेपर एट है वो इंग्लिश है, जो कि 300 नंबर का रहता है, ठीक है, ये 300 मार्क्स का होता है, ठीक है। इसमें से आपको क्वालिफाइंग करना होता है 33%, आपको मिनिमम नंबर लाना होता है तीन सौ, तीन सौ मार्क्स का 33% आपको लाना पड़ता है। जो पेपर नाइन्थ है उसमें हिंदी है, आप इसमें कोई भी जो अनुसूची 8 में भाषा है उसमें से यहाँ पे कोई भी भाषा आप ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हिंदी का तो ये भी 300 नंबर का रहता है, ठीक है। इसमें भी आपको 33% लाना होता है 300 मार्क्स का, यानी ये क्वालिफाइंग मार्क्स नेचर का होता है, ये आपके मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया ऊपर का सत्रह सौ पचास नंबर की बातें। जो इंटरव्यू है, साक्षात्कार, ये होता है आपका 275 नंबर का, 275 का, ठीक है। जब टोटल आप नंबर मिलाएंगे तो टोटल नंबर आता है 2025 समथिंग, ठीक है। तो इतने पे आपका मेरिट लिस्ट बनता है और सिलेक्शंस होता है और सिलेक्शंस नहीं होता है। तो ये तो देखिए व्यू है। अगर आप मोबाइल से इस वीडियो को देख रहे हैं तो स्नैपशॉट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये, ये जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि पेपर फर्स्ट में क्या आता है, पेपर सेकंड में क्या क्या आता है, पेपर थर्ड में क्या आता है, ठीक है, पेपर फोर्थ में क्या आता है, पेपर फाइव, फाइव में क्या आता है। ये तीनों चार पांचों इंपॉर्टेंट है, आपके बिल्कुल ज़बान पे होना चाहिए, क्योंकि जब आप न्यूज़पेपर रीडिंग करते हैं ना तो वहाँ से आपको पता होना चाहिए कि अभी मैं जो कंटेंट है किस पेपर का पढ़ रहा हूँ, किस पेपर का ये सिलेबस से अटैच हो रहा है मामला। उसके बाद जो वैकल्पिक है वो 500 नंबर का होता है, हमने बात कर लिया। सब्जेक्ट एक रहता है, दो पार्ट में उसका पेपर होता है 250 250 मार्क्स का, ठीक है। तो ऊपर की जितनी भी बातें हमने किया उसको प्लीज़ ध्यान दीजिए। और इसमें आज के समय में जो प्रीलिम्स है और जो सी सेट है, प्रीलिम्स का दो पार्ट जो जीएस और जीएस टू का पेपर है, इसमें एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि इसमें बहुत ज़्यादा किसी का अंधभक्त मत बन जाइए कि कैसे प्रीलिम्स निकालें। प्रीलिम्स निकालने का बस एक ही मुद्रा है, प्रीवियस ईयर पेपर से आप समझिए कि यूपीएससी हमसे पूछना क्या चाहता है, नंबर एक।
नंबर दो, एथेंटिक जो रिसोर्स हैं सिर्फ उनको फॉलो करिए। और नंबर तीन, जिसके बारे में पढ़िए उड़ते उड़ते ना पढ़िए, उसको डीप जाके तरीके से पढ़िए, तरीके से पढ़िए। सो एवरीबॉडी, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ अपने पास सेव कर लेना, मे बी मोटिवेशंस का काम करे, जब आप सो रहे हो तो जगाने का काम करे। चलिए आगे मिलते हैं किसी और वीडियो में। फिलहाल आज से सारे सेगमेंट मैं शुरू कर रहा हूँ, तो वन बाई वन सारे वीडियो आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। So thank you so much watching, thank you, धन्यवाद।